दो तीन मिलियन डॉलर का लॉस हो गया।
तो सर अभी अगर किसी के पास इन्वेस्टिंग है तो आपके साथ वो Business कर सकता है?
वैसे तो मैं कोई होस्ट नहीं हूँ और ना ही कोई पॉडकास्ट है, हमारी ऐसे कन्वर्सेशन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है। तो आज हमारे साथ एक ऐसे बंदे जिसे कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। वो ई कॉमर्स दुनिया के दिग्गज बादशाह हैं। उन्होंने खुद Business तो किया ही किया, लेकिन साथ में दुनिया को भी सिखाया, अवेयरनेस फैलाई। वो एक entrepreneur, social media influencer, businessman है, टाइकून है और उनका नाम है, वो कौन है? वो है Pawan Kotak. <laughs> मजाक करा भाई, हमारे सनी भाई हैं द ग्रेट, इनके सामने मेरी कोई औकात नहीं। फर्स्ट ऑफ ऑल बताएं कैसा रहा आपका सफ़र, कैसी है Journey America में?
अमेरिका तो मेरा फेवरेट कंट्री है। मैं तो सबको बच्चों को बताता हूँ कि दुनिया में कोई मुल्क है तो अमेरिका ही है।
अमेरिका ही क्यों, कोई और कंट्री क्यों नहीं? Because of the capital,
Economy का size, opportunity per capita opportunity. मैं अगर सौ काबिल बच्चों को ऑस्ट्रेलिया में छोड़ दूं तो सौ में से कितने बच्चे मल्टी मिलियन डॉलर बना लेंगे उस मुल्क के अंदर, और उन्हीं सौ बच्चों को अमेरिका में छोड़ा जाए तो उसमें से क्या परसेंटेज निकलेगा? तो वहाँ शायद एक, यहाँ पे शायद पाँच या छः ऐसे बच्चे, काबिल बच्चे ज़्यादा पैसे बनाने में कामयाब हो जाएंगे। तो पर कैपिटा पैसे बनाने का चांस इस मुल्क में ज़्यादा है।
सनी भाई, I do agree with you कि अमेरिका है ना ग्रेटेस्ट इकोनॉमी है, ठीक है, पैसे के लिहाज से, पर मैं समझता हूँ कि एक है ना माइंडसेट का भी रोल आता है, ठीक है। मैंने ऐसे लोग देखे अमेरिका में जो पचास पचास साल हैं, वो जॉब करें, उन्होंने कभी ज़िंदगी में ग्रोथ नहीं देखी, उन्होंने या ना कभी या चाहा नहीं। तो मुझे लगता है कि जैसे पाकिस्तान में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं, इंडिया में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ज़ीरो से हीरो बने हैं, ठीक है। तो मैं ये बिलीव करता हूँ कि चाहे इंसान कोई काम भी हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे यूएस में हो, चाहे पाकिस्तान इंडिया में हो, ठीक है, थोड़ा डिफिकल्ट है, नो डाउट डिफिकल्ट है, सही आपके ऊपर, पर मुझे लगता है वो वहीं से अलग है। हमें बस सामने वाले बंदे का माइंडसेट अच्छा करना है, Strong Mindset करना है, रिच माइंडसेट करना है। तो सनी भाई आपने और बताया मतलब कैसे शुरू, मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ खुद ही जानने के लिए कि एक ज़ाहिर बात है फोर्टी सेवन का बंदा है, ठीक है, हमारी बड़े हमारे बड़े भाई जैसे हैं, आप जो मशवरे रियलिटी में आप जो मशवरे दोगे वो मे बी हमारी ज़िंदगी आगे भी सुधार देंगे, ठीक है। और मैं कुछ डिफरेंट बात करूँ तो मुझे बताएं कि आपने मतलब कैसे, मतलब कहाँ पैदा हुए थे, क्या ख्वाब था, क्या ज़िंदगी में अचीव क्या करना चाहते थे। देखो हर किसी का अलग होता है, कोई होता है कि मुझे धन चाहिए, कोई चाहता है मुझे शोहरत चाहिए, कोई होता है कि मुझे अच्छी बीवी चाहिए, अच्छी जॉब चाहिए, कोई होता है मुझे कुछ ही नहीं चाहिए, कोई होता है कि मुझे बस लोगों की समाज सेवा करनी है, जो एनजीओ में काम करता है। तो हर इंसान हर मुख्तलिफ किस्म के इंसान होते हैं। तो आपका कैसे था शुरू में, कहाँ पैदा हुए, क्या सोचा था ज़िंदगी में?
अ, मैं कराची में पैदा हुआ था और वहीं रेज्ड अप हुआ हूँ और अ, सुल्तानाबाद में हमारा घर हुआ करता था और बहरिया कॉलेज का मैं ग्रेजुएट हूँ। मैंने सारी लाइफ बहरिया कॉलेज में पढ़ी है, बचपन से लेके जवानी तक वहीं एजुकेशन हुई है। और एज सच गोल्स, कोई ख़ास goals as such early age में तो आप नहीं बिल्ड करते, आप वक्त के साथ इंसान के गोल्स चेंज होना शुरू हो जाते हैं। अर्ली एज में बस गोल यही था कि कोई जॉब मिल जाए, कोई चार पैसे कमाने को मिल जाए, थोड़े घर के हालात अच्छे हो जाएं। अ, मेरी लाइफ में जो मेजर चेंज आया है वो मेरे फादर के उस डिसीजन की वजह से आया था, जब मेरे अब्बू ने फैसला किया कि।
वो कंप्यूटर एजुकेशन मुझे देना चाहते हैं। तो 1992 में मैंने कंप्यूटर्स के ऊपर काम करना शुरू किया। उन्होंने मुझे प्रोग्रामिंग सिखाई सबसे पहले।
आपके अब्बू ने आपको जी जी मेरे वाह वाह।
जी जी, मेरे फादर ने सिखाई।
तो आपके अब्बू को कैसे ख्याल आ गया मैं अपने बेटे को कंप्यूटर सिखाऊं या क्या?
अब्बू का बिलीफ था कि फ्यूचर आने वाला दौर है ही कंप्यूटर का।
मतलब लाइक फादर लाइक सन दोनों ही मतलब ब्रॉड माइंडेड मतलब लॉन्ग विजन ठीक है ज़बरदस्त। फिर आगे?
तो अब्बू अ, अब्बू को प्रोग्रामिंग का शौक चढ़ा तो अब्बू ने प्रोग्रामिंग शुरू कर दी। अब्बू ने बेसिकली वो कैलकुलेटर्स पहले लेने शुरू किए थे। तो वो दुकानदार ने उनको मशवरा दिया कि ये डिजिटल डायरी छोड़ो, कंप्यूटर देख लो, कंप्यूटर इससे भी बड़ी चीज़ है। अब्बू को नहीं पता था कंप्यूटर क्या चीज़ है, लेकिन फिर उन्होंने इसको एक्सप्लोर करना शुरू किया।
अच्छा।
तो अब्बू ने जाके एक ट्रेनिंग सेंटर ज्वाइन किया कि मुझे कंप्यूटर सिखाएं कि ये डॉस वॉस क्या होता है या प्रोग्रामिंग कैसे होती है। तो वो फिर आके अब्बू ने मुझे कहा कि बेटा फ्यूचर जो है ना कंप्यूटर्स का है, तो टेक्नोलॉजी कंप्यूटिंग ये बहुत आगे जाएगी। वहाँ पे अब्बू ने मुझे सिखाना शुरू किया, ये एम एस डॉस है, ये ऐसे काम करती है, ये डी बेस थ्री प्लस है, इसमें प्रोग्रामिंग करते हैं, ये देखो हम ये आ, मैं प्रोग्राम बनाऊंगा, उसको सेव करूंगा, उसे एग्जीक्यूट करूंगा, उसका ये रिजल्ट आएगा। तो बच्चों में, भाइयों में मैं ज़रा ज़्यादा अटैच हो गया उसके साथ। तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में फिर काइंड ऑफ अब्बू और मैं दोनों प्रोग्रामर्स ही बन गए। अपना Business भी अब्बू के साथ ही लगा रहा, कंप्यूटर रिपेयर, सर्विसेज, सॉफ्टवेयर सारे काम करता था मैं। अब फिर ये कि yeah I managed to escape eventually. मैं somehow I ended up in Singapore, Malaysia, that region. वहाँ पे फिर मैंने जॉब स्टार्ट की अपनी, uh, वहाँ से मेरा करियर स्टार्ट हुआ। It was very hard working, काफ़ी डिफ़िकल्ट फेस था, लेकिन had a lot of pressure और फैमिली सपोर्ट, फैमिली डिपेंड कर रही है मुझ पे, मुझे उनको भी सपोर्ट करना है, फैमिली को भी हेल्प करना है। Business was not doing well. छोटा सा वो कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर था मेरे फादर का एक्चुअली।
तो आपको AMAZON मतलब कैसे पता चला? बिकॉज़ उस वक्त में लाइक बहुत सारे ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म है, ठीक है, मतलब फिर आपने AMAZON की तरफ आपका माइंड कैसे गया, उसका भूत कैसे आया, वो कैसे आपको आया था माइंड में? ठीक है।
वो AMAZON वाली जर्नी तो 2009 में स्टार्ट हुई थी, तो काफ़ी आगे की बात है। आ, तो वो मैं उस वक्त ऑस्ट्रेलिया में था। 2008 में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आपको पता हो गया आए थे।
Yes, yes.
तो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस में पूरी दुनिया में एक शदीद रिसेशन आया था। आ, उसमें मिलियंस ऑफ कंपनियां बैंकरप्ट हुई थी, उसमें मेरी भी एक कंपनी थी। तो 2008 था, <clears throat> एक डिफ़िकल्ट पीरियड था, पूरी वर्ल्ड के लिए था। तो उसमें फिर मैं पैक करके मलेशिया मूव हो गया फैमिली के साथ, एंड I decided कि अब मैं ऑनलाइन Business करूँगा, जो भी करूँगा। I had I had this craze कि अब मैंने फिजिकल Business नहीं करना ज़मीन के ऊपर, मैं किसी एक मुल्क से पैसे नहीं कमाऊंगा, बल्कि मैं एक्सपेंसिव इकॉनमी से पैसे कमाऊंगा और सस्ती इकॉनमी में रहूँगा। तो महंगी ज़मीन से पैसे कमाऊंगा, सस्ती ज़मीन पर रहूँगा। तो ये इसी वजह से आया था कि जब ऑस्ट्रेलिया में मैं फाइनेंशियल क्राइसिस का शिकार हुआ, ऑस्ट्रेलियन इकॉनमी पे मेरी डिपेंडेंस थी, तो वहाँ से मैंने फिर बहुत सारे बिजनेसेस ऑनलाइन एक्सप्लोर करने शुरू किए।
ये आइडिया आया कैसे?
उसमें ईबे था, वेब स्टोर था, AMAZON था, तो वहाँ से मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ AMAZON का।
सही। तो एज अ फर्स्ट आपने AMAZON पे होलसेल किया था, प्राइवेट लेबल किया था, क्या किया था आपने?
मैंने सारे काम किए थे। मैं ड्रॉप शिपिंग भी करता था, मैं AMAZON पे होलसेलिंग भी करता था, प्राइवेट लेबल भी करता था। It's a capital intensive business, तो वो जब आप तजर्बे करने में बड़े पैसे ज़ाया हो जाते हैं, स्पेशली जब आपके पास ज़्यादा एक्सपीरियंस ना हो, नया नया कोई गाइड करने वाला ना हो, तो it's very easy to lose money in this business and I lost a lot of money there.
हाँ, ये बात। पहले पैसे गवाए, फिर एक्सपीरियंस लिया, फिर उससे कमाया।
मैं होलसेल का Business करता था काफ़ी। मेरा मुझे याद है 2014-15 तक मेरा पाँच लाख डॉलर महीने की सेल होती थी मेरी, और मैं शिकागो में बेचता उस वक्त। तो मैं मलेशिया शिकागो में ट्रैवल करता था काफ़ी ज़्यादा। अब वो पाँच लाख डॉलर का आप टर्नओवर तो कर रहे हैं, आ, लेकिन और लग रहा है कि Business में बहुत रोलिंग हो रही है, बहुत पैसा घूम रहा है, लेकिन बैंक अकाउंट खाली होता था। पाँच लाख बैंक अकाउंट खाली इसलिए होता है कि आपकी मनी लीक हो रही होती है, लीकेजेस होती हैं आपके Business के अंदर।
बैंक बैंक अकाउंट खाली क्यों होता था?
क्योंकि होलसेल के Business में आ, मैं बड़े बड़े ब्रांड्स के जूते वूते बेचता था।
आया हुआ क्वेश्चन, ठीक है, उस वक्त मैं अप्रूवल की ज़रूरत नहीं दिया ना?
नहीं नहीं, अप्रूवल के बगैर तो उस वक्त भी आप Business नहीं कर सकते। अप्रूवल उस वक्त भी चाहिए होती थी, तो एडिडास की अप्रूवल थी मेरे पार्टनर के पास, जिनके बड़े डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स थे उनके।
अच्छा, उनके मतलब फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर थे, तो आपका क्या सोर्स था?
जी जी बिल्कुल।
हाँ हाँ, ये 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 पॉसिबल है, किसी की फिजिकल दुकान होती है डिस्ट्रीब्यूशन की तो फिर वो उसको दे देते हैं, फिर आपने उससे लेके फिर आपने AMAZON पे लगा दिया, राइट?
इनफैक्ट उनकी फिजिकल बहुत सारी दुकानें थी थी जहाँ ये सामान
ऐसे किया था। पर मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, अगर कोई बंदा, आपने Cross border wholesale के बारे में सुना है, तो उसके बारे में क्या उसका कोई स्कोप है या नहीं है, उस पर क्या बोलोगे आप?
मेरी अभी दो तीन महीने पहले की एक वीडियो है Sunny Ali dot com slash W S twenty twenty four, यानी कि होलसेल का ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में क्या स्कोप है, क्या फ्यूचर है, जिसमें मैंने बताया कि अगर किसी ने अभी होलसेल के Business में सर्वाइव करना है तो उसके बाद एक ही इलाज है, अमेरिकन ब्रांड उठाओ इंग्लैंड में बेचो, इंग्लैंड ब्रांड उठाओ अमेरिका में बेचो।
हाँ, यही यही इलाज है ना, मैंने भी यही बताया लोगों को, ज़बरदस्त, मतलब we are on same page. मैंने भी यही लोगों को कहा कि यहाँ से उठा के वहाँ पे जो, because ज़ाहिर बात है, जब मैं जब मैं होलसेल करने के लिए बैठा था, आपको पता है, मैंने इतने ब्रांड से पूछा, हर कोई मना करा है कि नहीं हम AMAZON के लिए नहीं देंगे, कोई दुकान है तो बताओ। दुकान है नहीं, गरीब कहाँ से है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत झूठ भी बोला था, ठीक है, एक गैस स्टेशन था किसी दोस्त का, मैंने कहा ये इसका है उसका है, लेकिन क्या है झूठ बोलने के बाद भी अगर अप्रूवल मिल रहा है ना, तो उसके पहले से सेलर्स बैठे थे और मुझे कमाना अंधा पैसा, तो फिर मैंने फिर Cross border wholesale किया था। उसके बाद उसमें यह है कि उसमें फिर मार्केटिंग का की फैक्टर आ जाता है कि the product should be very amazing, मतलब प्रोडक्ट ही खुद में से, प्रोडक्ट खुद में ही इतना इतना जानदार हो कि प्रोडक्ट लोग देखें तो अट्रैक्ट करेगा, एड में हम रन करें, ऐसा है या नहीं है। उसमें फिर प्रोडक्ट सिलेक्शन देखनी पड़ती है, उसमें फिर आ, सामने वाले ब्रांड के भी नखरे होते हैं, जैसे एक टॉयज़ का ब्रांड था किड्स का, वो भी वो भी मैं वहाँ से यहाँ मैंने इंडिया से शिफ्ट किया था मैंने अमेरिका, पर फिर उन्होंने कहा कि हम खुद करेंगे। तो मतलब क्रॉस मतलब अभी जो है वो Cross border wholesale, लेकिन वो भी लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है, राइट? क्योंकि किसी वक्त ब्रांड अवेयर हो जाएगा तो वो बोलेगा मैं खुद बेच रहा हूँ AMAZON पे, राइट? तुम्हें क्यों दूँ मैं, मैं खुद कमाऊँ ना, ऐसा है नहीं है,
ऐसे ही हो रहा है। इनफैक्ट AMAZON लिस्ट नहीं करने देगा अब आपको, AMAZON आपको मीटू नहीं करने दे रहा, लिस्ट नहीं करने दे रहा, अप्रूवल्स के पंगे। कस्टमर का दिल कहता है, मेरा दिल कहता है ये फेक है, तो AMAZON कहता है बस सही है, अकाउंट राइट अवे सस्पेंड। अब आप साबित करेंगे ये फेक नहीं है, उसमें तीन से चार महीने आपके लग जाते हैं।
उसमें टाइम लग जाएगा। Time is money.
तो it's very difficult business basically, wholesale is very difficult now. तो पहले किसी दौर में 66% सेलर्स होलसेल करते थे, आज मुश्किल से 27% सेलर्स होलसेल करते हैं।
सपोज आज के ज़माने आप, आप क्या समझते हो कि अब जो लेट सपोज कोई बंदा है, लेट सपोज मैं हूँ, ठीक है, मैं चाहता हूँ मैं मल्टी मिलियनर बनना चाहता हूँ, ठीक है, मुझे पता है प्राइवेट लेवल में तीस चालीस हज़ार डॉलर लगेंगे और प्राइवेट लेवल मैं प्राइवेट लेवल में उससे भी कुछ बड़ा करना चाहता हूँ, तो आपके हिसाब से अब मैं क्या करूँ? आपके हिसाब से मैं क्या करूँ? मैं प्राइवेट लेवल में कुछ मैं चाहता हूँ कि कुछ बड़ा करना है, तो आप क्या सजेस्ट करेंगे मुझे? मेरे पास तीन चार लाख, तीन चार लाख डॉलर।
बड़ा कर, अगर अगर आपने बड़ा करना है, एक साल के अंदर कोई बड़ा करना है, तो फिर आप बड़े पैसे लगा दें, चार पाँच लाख डॉलर का कोई अकाउंट ख़रीद लें और उसको और बड़ा कर लें, अगर आपने बहुत बड़ा करना है। लेकिन अगर आपके अंदर सब्र है, चार पाँच साल का सब्र है, तो फिर आप जो छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट से प्राइवेट लेबल स्टार्ट कर रहे हैं और चार पाँच साल के बाद ये खुद ही मल्टी मिलियन डॉलर ब्रांड बन जाएगा आपका। क्योंकि प्राइवेट लेबल के अलावा तो इस वक्त कोई सोल्यूशन नहीं है। AMAZON के तो बाकी सारे मॉडल पाकिस्तान में बच्चों ने ट्राई करके देख लिए हैं, दिहाड़ियाँ लगा के देख ली हैं, तो दिहाड़ियाँ बन जाती हैं, सस्टेनेबल Business नहीं बिल्ड होता। टिकटॉक एक दिहाड़ीबाज Business है, सस्टेनेबल Business नहीं है।
I agree.
सस्टेनेबल Business के अंदर सिर्फ AMAZON प्राइवेट लेबल ही मिलेगा इस वक्त आपको।
आपके हिसाब से फिजिकल Business का क्या रोल है कि कल को मतलब फिजिकल दुकानें बंद हो जाएंगी क्या? पहले आप अपना व्यू पॉइंट बताएं, फिर मैं अपना बताऊंगा।
लेकिन फिजिकल दुकानें तो नहीं बंद होंगी, कभी भी नहीं बंद होंगी।
Thank God.
और ऑनलाइन ई कॉमर्स जो डेवलप कंट्रीज़ के अंदर पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, इससे ज़्यादा तो वो भी नहीं जाता। पाकिस्तान जैसे मुल्क में ऑनलाइन ई कॉमर्स दो से तीन परसेंट है, ये एवरेज चौदह पंद्रह परसेंट पे चली जाएगी कुछ सालों के अंदर। तो फिजिकल दुकानें तो रहेंगी, ऑफ कोर्स रहेंगी।
मैं भी यही, मैं ये बिलीव करता हूँ कि एक इंसान की पहले ऑनलाइन दुकान बनाए, प्राइवेट लेवल, अपना वीआईपी होमवर्क करे, पैसे जमा करे जॉब से, मैं ये बिलीव करता हूँ, ठीक है। पहले स्टेप इन करने से पहले लर्निंग करे, सनी अली से mentorship ले 1-on-1, ठीक है, पूरा समझे कि ई कॉमर्स की दुनिया वर्क कैसे करती है, मैं कैसे ब्रेक इन करूँ, मैं कैसे अपना प्रोडक्ट यूनिक कराऊँ जो लोग अट्रैक्ट कर पाएँ, ठीक है। मैं हमेशा बोलता हूँ in order to be successful you need hard work, smart work plus uniqueness. Sir ऐसा है ही नहीं है,
खैर इससे ज़्यादा है।
ज़्यादा है। चलो ठीक है, मुझे आप थोड़ा अपने बारे में बताएं कि आपकी जो मतलब है वो मतलब कैसे है, लाइक आप कभी कहाँ मलेशिया में होते हैं, कैसे हैं?
मैं मलेशिया में ही रहता हूँ।
आपके साथ woman is a good businessman और not?
In terms of business, अल्लाह ने इंसान को, औरतों को, मर्दों का दिमाग सबको दिया है, इंटेलिजेंस सबके पास है, तो ऐसा कोई चक्कर नहीं है कि ख़वातीन जो हैं वो इन्फीरियर हैं, उनको उनको अल्लाह ने दिमाग नहीं दिया वो there is no such thing.
दिया है, नहीं सही बात है,
तो अल्लाह ने दिमाग तो दोनों को ही दिया, मर्दों को भी दिया, औरतों को भी दिया। आ, उसके बाद जो सेकंड फैक्टर आता है वो इंसान अगर Business करना चाहता है आ, तो मैं समझता हूँ इंटेलिजेंस से ज़्यादा विजडम की ज़रूरत होती है उसमें। विजडम जो है वो एक्सपीरियंस से आता है, एक्सपीरियंस जो है तजर्बों से आता है, तजर्बा जो है वो डिसीजन से आता है, डिसीजंस जो हैं वो राइट इमोशनल बैलेंस से आते हैं।
फेलियर से आते हैं,
तो वो इमोशनल बैलेंस में अगर हम मर्दों और औरतों को कंपेयर करें तो मेरा ख्याल है मर्द थोड़े लॉजिकल हैं, इमोशनल बैलेंस थोड़ा ज़्यादा है औरतों के मुकाबले में।
प्रैक्टिकल है वो।
तो बस यहाँ पर आके थोड़ा सा फ़र्क आता है।
तो मेन चीज़ है ही कि इंसान को प्रैक्टिकल बनना पड़ता है Business में, ठीक है। मैं देखता हूँ उसके साथ मेरा फ़ायदा है, मैं इसके साथ रहूँगा, फ़ायदा नहीं है कट ऑफ। तो वो मैंने आप कह रहे हैं कि थोड़ी बहुत मतलब उसमें वो है कि वो थोड़ा प्रैक्टिकल नहीं होती, ठीक है। तो उसके अलावा आपका अभी Future goals क्या हैं? देखिए आप अभी आपने लेट सपोज आपकी दुकान AMAZON पे चल रही है, ठीक है, आपके सारे Business सेट हैं, आप एक उम्र निकाल के आए हैं, तो ये आपने इस चीज़ को कैसे टैकल किया, मतलब कैसे सोचा कि मैं खुद भी करूँगा, लोगों को भी सिखाऊंगा?
ये पर्सनैलिटी ट्रेट का हिस्सा है, ये आपकी फैमिली से आता है, आपके पेरेंट्स से आता है। तो स्पेशली जो लोग आप नोट करें सोसाइटी में जो बचपन से टीचर होते हैं, जो पढ़ाने का जिनको आदत हो जाती है, तो उनके अंदर गिव अवे देने की नेचर ज़्यादा होती है। तो अब मेरे फादर ने मुझे कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर में ला के टीचर बना दिया, तो मैं पढ़ाने की मुझे आदत पड़ गई, बताने की आदत पड़ गई, तो वो एक टेक्निकली एक आदत है। और बचपन से ही मैं अपने दोस्तों को लीड करता था, उनको बताता था अब ये करना है, अब ये टेक्नोलॉजी आ गई, यहाँ से पैसे बनाने हैं, वैसे पैसे बनेंगे, अब ये फ्यूचर है। मुझे आदत पड़ गई गाइड करने की, बताने की, देने की। तो सिर्फ फ़र्क इतना है कि जब Social Media प्लेटफॉर्म मेरे सामने आया तो वो ऑडियंस बड़ी हो गई।
जो दोस्त हैं, जो दोस्तों की आपने इतनी मदद की, जो दुनिया की आपने इतनी मदद की, तो कभी दोस्तों ने क्या सिला दिया, क्या आज वो साथ हैं या नहीं है? क्या आप कभी रिग्रेट करते हो कि मैंने क्यों सिखाया, या क्या कभी आप डिसहार्ट होते हो कि मैंने इसको क्यों सिखाया, ये तो मतलब स्नेक निकला? तो इसके बारे में थोड़ा बताएं ना, बिकॉज आज के हर दूसरा बंदा मुंह पे मीठा है, पीठ पीछे छुरी लेके खड़ा है, तो उसका थोड़ा सा थोड़ा समझाएं ऑडियंस को।
अच्छे बुरे एक्सपीरियंसेस पार्ट ऑफ लाइफ हैं, लेकिन रिग्रेट मैं नहीं करता।
तो आप मुझे बताएं कि आपको ऐसा बुरा एक्सपीरियंस शेयर करें जो मतलब नाम नहीं लें लेकिन तरीके से बताएं।
नहीं नहीं खैर ऐसे काफ़ी हुए हैं, इट्स ओके फॉर मी।
एक कोई
बस ये कि कुछ नमाजी परहेजगार, पांच वक्त के नमाजी लोग जो हैं बगैर मूछों वाले, उनके साथ डील करने का मेरा अच्छा एक्सपीरियंस नहीं हुआ। ट्रांजैक्शन में, लेन देन में, इन पाकिस्तान में लोग नमाजें बहुत पढ़ते हैं, हज करते हैं, उम्रा करते हैं, तो दुनिया की नेक तरीन कौम है। लेकिन ज़ुबान की जो कमिटमेंट है उसमें वीक हैं लोग। जो ज़ुबान की मैंने तारीख दी है सत्रह तारीख को मैंने ये आपको पैसे देने हैं, तो वो ज़ुबान की वीकनेस है, कमिटमेंट्स की वीकनेस है।
और Business सारा ज़बान पे ही है।
जिस चीज़ की ज़ुबान दी उसको पूरा करे, अमानत में ख़यानत ना करे, तो ये चीज़ें मिसिंग हैं ओवरऑल।
मैं हम हमारे मतलब हमारा रिलीजन अलग है, पर हमें एक सेइंग है, एक कहावत है, कहते हैं कि प्राण जाए पर वचन ना जाए। और दूसरी चीज़ मैं भी ये बिलीव करता हूँ कि honesty is the best policy.
मेरा एक सवाल है कि इंसान को एक ही चीज़ पे फोकस करना चाहिए या मल्टीपल स्ट्रीम्स पे?
फोकस तो एक ही चीज़ पे करना चाहिए। उसकी वजह ये कि जहाँ इंसान का हाथ पड़ जाए, जैकपॉट लग जाए ना, वहाँ उसके बहुत पैसे बनते हैं।
हम्म।
और पैसे आमतौर पे बनते हैं किसी सब्जेक्ट में, किसी एक्सपर्टीज में, किसी स्किल में एक्सेलेंस की मंजिल अचीव करने में। तो मैं नहीं समझता कि आपको कोई दस स्किल्स में पंगे लेना चाहिए। हाँ बिल्कुल लें, एक्सप्लोर करें और आइडेंटिफाई करें कि उसमें कौन सा स्किल या कौन सा एरिया या कौन सी नीश है which is more rewarding for you, और उसके अंदर फिर एक्सेलेंस हासिल करें।
सर रिस्क कितना ज़रूरी है ज़िंदगी में?
अगर तो बिजनेसमैन बनना है और एंटरप्रेन्योर बनना है और बहुत ज़्यादा वेल्दी होना है तो बगैर रिस्क के तो इम्पॉसिबल है, आप कभी भी पैसे नहीं बना सकेंगे। मैं समझता हूँ आज की तारीख में जो यंग पॉपुलेशन है उनके पास ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी ये है कि उन्हें कोई बताने वाला है। Social Media पे लोग मौजूद हैं जिन्होंने पैसे बर्बाद किए हैं Business के अंदर और वो उनको बता रहे हैं कि भाई ये मिस्टेक नहीं करना, ये मिस्टेक नहीं करना, तुम ऐसे करो।
पर मैं बिलीव करता हूँ कि देखो जब तक एक एक बंदा बैचलर है ना, जैसे आप बैचलर थे पहले, ठीक है, शादी से पहले, तो जब एक बंदा बैचलर है तो वो रिस्क जितना हो सके ले, मैं ये बिलीव करता हूँ। अब डिपेंड करता है परसेंट ऑफ रिस्क पे, कहीं रिस्क ज़्यादा है कहीं रिस्क कम है। Let's suppose highway पे हो तो रिस्क कम है, let's suppose आप कश्मीर की हिल्स पे हो जाते हो, पहाड़ पे चढ़ रहे हो, आपको एडवेंचर करना है तो वहाँ रिस्क ज़्यादा है। तो मुझे लगता है जब तक शादी एक बंदे की नहीं होती वो जितना रिस्क हो सकता है, जितना अपनी लाइफ पुश कर सकता है, अच्छे मुकाम तक पहुँचा सकता है, वो करे। पर एक बार अगर वाइफ आ गई तो वो रिस्क फिर थोड़े सोच के फैसले ले।
नहीं तो दोस्ती पैसे देख के होती है या इस तरह देख के होती है, कैसे होती है?
देखें, पहली बात तो ये कि पुराने ज़माने में कैपिटलिज्म ने आके दुनिया के वे ऑफ लाइफ को चेंज किया है। तो कैपिटलिज्म ये है कि मैं सांस लेने पे भी अब मुझे टैक्स पे करना है, पानी का भी मुझे टैक्स पे करना है, पानी भी पैसों पे आता है, बिजली भी पैसों की आती है। रहने के लिए मुझे किसी बिल्डिंग में एक कॉर्नर में एक कमरा है ना, वो भी मुफ्त का नहीं आता। पुराने ज़माने में चीज़ें आसान थी, खैमा लगाओ, एक घोड़ा रखो और बच्चे की शादी करवाई मियाँ बीवी ने और खैमे में रहना शुरू कर दिया।
पर लोगों की ज़रूरत ज़रूरतें कम थी, राइट?
उन्हें घर नहीं चाहिए। ज़रूरतें, वो वे ऑफ कैपिटलिज्म ने दुनिया को चेंज किया, जहाँ प्लस पॉइंट है वो माइनस भी हैं।
हर चीज़ है।
तो अब वो कैपिटलिज्म इज ऑल अबाउट कि everything is private, government is not going to provide things for you.
वो आप क्या समझते हो कि अब आपको ज़िंदगी में अब, अब आपको क्या अचीव करना है?
I mean as such मैं कोई गोल्स नहीं इस्टेब्लिश करता, बस ये है कि इस एज में आपकी कोशिश ये होती है कि बच्चे जो हैं वो एक्सपोजर ले लें। तो मैं अभी बच्चों को अमेरिका भेजूंगा उनको एक्सपोजर लेने के लिए कि जाओ यहाँ पे दुनिया देखो, यहाँ एक्सपोजर लो, एक ज़बरदस्त कंट्री है, ज़बरदस्त इकॉनमी है, पार्टिसिपेट करो इस इकॉनमी में जाके। मलेशिया में बच्चे रहेंगे तो वो फादर पे ही डिपेंड करेंगे और वो ज़रा स्लो ग्रो करते हैं, जैसे पाकिस्तान में बच्चे स्लो ग्रो करते हैं, तो बाईस तेईस साल का जो बच्चा है वो भी पॉकेट मनी ले रहा होता है अब्बू से, जबकि इन मुल्कों में अट्ठारह साल के बाद बच्चा फुली इंडिपेंडेंट है। लेकिन ये इकॉनमी फीड भी कर सकती है, हर इंसान के घंटे की वैल्यू है। यहाँ टेक्सास में ग्यारह डॉलर का घंटा है आपका, ग्यारह डॉलर में बच्चा अपना घंटा बेच के कुछ तो कमा ही लेता है, कुछ तो खुद ही सर्वाइव कर ही लेता है। तो Exposure is one thing plus एक है इस अ, अभी मेरा रिसेंटली काफ़ी लॉस हुआ पाकिस्तान में अच्छा खासा लॉस हुआ है। मैंने इंक्यूबेशन के प्रोजेक्ट लॉन्च किया था वो पाकिस्तान की इकोनॉमी वो जो पॉलिटिकल क्राइसिस अभी रिसेंटली दो तीन साल पहले आए थे तो उससे इन्फ्लेशन और लोगों की बाइंग पावर ख़त्म हो गई तो सारा प्रोजेक्ट उसमें कोई दो तीन मिलियन डॉलर का लॉस हो गया।
दो तीन मिलियन डॉलर आपने लगाए, फिजिकल स्ट्रक्चर बनाया था आपने।
जी जी जी। जी जी फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर था। तो अब ये कि बैक टू बेसिक्स और बैक टू बेसिक्स ये है कि AMAZON पीएल जो है वो मेरे मेरा घर का काम है वो मेरे हाथ का काम है।
अभी आप कर रहे हैं AMAZON पीएल।
मेरे अपने पीएल ब्रांड जिसमें मेरी पार्टनरशिप्स हैं काफ़ी सारे हैं काफ़ी सारे स्टोर्स हैं लेकिन मैं हंड्रेड परसेंट कोई स्टोर ओन नहीं करता।
कितने आपके ब्रांड है सर?
उसकी वजह यह है कि मैं पार्टनरशिप में करता हूँ। तो मैंने पाकिस्तान में बच्चों को सिखाया भाई अपने स्टोर्स बिल्ड करो जब आपके पैसे बनने शुरू हो जाएंगे तो मैं आपके स्टोर में इक्विटी खरीद लूँगा। And that's what I did so I started buying equities और
Sleeping partner.
पर अभी देखें अभी देखें पाकिस्तान में इंफ्रा जो टू थ्री मिलियन डॉलर अच्छी बात नहीं है, वो नहीं लगाने चाहिए, बच जाते हैं आप। लेकिन मुझे लगता है कि अभी देखें हर दूसरा बंदा AMAZON सिखा रहा है, ठीक है, आपकी तो खैर वर्थ है, पर बाइंग पावर वाकई अब इतनी नहीं है लोगों की, ठीक है, बिकॉज़ अब लोग बहुत डिस्ट्रैक्टेड हो गए हैं, लोगों का पता नहीं क्या है वो, ये तो मैं बिलीव करता हूँ, और ऑनलाइन ज़्यादा प्रेफर करते हैं। मुझे ये बताएं, एक बंदा जो आ, आपने ना फ्रीलांसर शुरू शुरू से लेकर ऊपर तक आपने सबको एक प्रॉपर पाथवे दिया है, हेट्स ऑफ टू यू. आपने बताया फ्रीलांसर्स को गाइड किया, आपने Business ओनर्स को बताया कैसे Business बनाते हैं, उसको चलाते हैं, ठीक है, कैसे पार्टनरशिप की जाए, each and everything, types of people आपने डिस्कशंस किए हैं। पर एक इन्वेस्टर जिसके पास इन्वेस्टर है, मतलब अब वो टॉप लेवल पे आ चुका है, ठीक है, तो वो इन्वेस्टमेंट्स कैसे करे प्रॉपर तरीके से, कितनी परसेंटेज से करे, और लो आपने कहा था कि लो पे, और वो जो बंदा जो इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है वो कहाँ से, कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से करे, कितने पैसे लगाए, वो कहाँ से इक्विटी की ऑनलाइन है ऑफलाइन है, खुद ही जज करे, Business को कैसे ए टू जी एग्जामाइन करे।
इसे वेल्थ बिल्डिंग कहते हैं। इन्वेस्टमेंट का मतलब आप वेल्थ बनाना चाहते हैं। आप मैं टेस्ला के स्टॉक्स खरीद लेता हूँ और टेस्ला काम करेगा, मैं सिर्फ पैसे कमाऊंगा तो मैं उसका डिविडेंड खाऊंगा। लेकिन टेस्ला देगा, टेस्ला का स्टॉक मुझे देगा साल का छः परसेंट, सात परसेंट, आठ percent return on my investment. उसकी रिकवरी होगी दस बारह साल के अंदर। हाँ, स्टॉक ग्रो कर जाएगा, हो सकता है मैं पाँच छः सात साल में पूरे के पूरा आर ओ आई कंप्लीट कर लूँ। तो ये हो गया पहला step, low risk investment. Second stage पे आते हैं। सेकंड स्टेप ये है कि मैं रिस्क कम लेना चाहता हूँ तो मैं एक रनिंग Business खरीदूंगा।
Sorry sorry to interrupt you, आप मुझे ये बताएं कि क्रिप्टो के बारे में क्या सोचते हैं, क्या क्या वो एज अ मतलब इसी स्टॉक्स क्रिप्टो को दोनों को एक जगह करने चाहिए या वो कोई लेना देना नहीं, वो एक अलग ही चैप्टर है कि मैं क्रिप्टो स्टॉक्स को सेम करते हैं।
नहीं, उसका क्रिप्टो का कोई लेना
ओके ठीक है, अब सेकंड स्टेज आप सर हमें समझाएं
सेकंड स्टेज में मैं कोई Business खरीदूंगा, मैं चलता हुआ Business खरीदूंगा, मैं एक रनिंग स्टोर खरीदूंगा, मैं कोई फ्रेंचाइज खरीद लूंगा, मैं कोई एक ऐसा Business खरीद लेता हूँ जो चल रहा है, जिसका साल का एक लाख डॉलर का प्रॉफिट है, आ, उसकी एवरेज गुडविल निकलेगी एक लाख डॉलर प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाय ढाई साल या तीन साल, तो मैं तीन लाख डॉलर प्लस इन्वेंटरी दे के वो Business खरीद लूँगा।
कहाँ से।
लेकिन जब मैं Business खरीदूंगा तो उसको चलाना भी मुझे ही पड़ेगा। जब मैं उस Business को चलाऊंगा तो मैं लाइफ की स्टेज टू पर आ जाऊंगा, यानी कि मैं बिजनेस मैन बन जाऊंगा। अब मैं उस Business को चलाऊंगा, मैं दिन के चौदह घंटे मेहनत करूंगा, काम करूंगा और पैसे कमाऊंगा, पैसे जम, जोड़ूंगा, जमा करूंगा। दूसरी स्ट्रेटजी ये है कि मैं एज अ Business ओनर उस Business को हंड्रेड परसेंट नहीं खरीदूंगा, बल्कि उसकी फिफ्टी परसेंट की इक्विटी खरीद लूंगा या दस परसेंट खरीद लूंगा। तो मैंने अपने दस दोस्तों को रीच आउट किया। एक दोस्त मेरा जी, एक दोस्त मेरा गैस स्टेशन चलाता है, एक दोस्त मेरा मैकडोनल्ड चलाता है, एक दोस्त मेरा इंडियन रेस्टोरेंट चला रहा है, एक दोस्त ने मेरे आ, कोई स्टोर खोला हुआ है, ग्रॉसरी स्टोर खोला हुआ है।
बोलते हैं फ्रैक्शनल इन्वेस्टिंग, राइट?
तो मैं अपने इन सारे दोस्तों को अप्रोच करूंगा कि भाई आपके Business की वैल्यू क्या है, कितने प्रॉफिट बनाते हो महीने का। वो कहता है मैं महीने का दस हज़ार डॉलर प्रॉफिट बनाता हूँ। मैंने कहा ठीक है, आपकी दुकान की जो वैल्यू है दस हज़ार डॉलर मल्टीप्लाई बाय तीन साल, साढ़े तीन लाख डॉलर की गुडविल है, और आपकी दुकान में सामान कितना है? जी मेरे दुकान में एक लाख डॉलर का सामान है।
इन्वेंट्री।
अब आपके टोटल इक्विटी आपके Business की है साढ़े चार लाख डॉलर, और ये मेरे पांच दोस्त हैं या दस दोस्त हैं, सबकी साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख डॉलर की इक्विटी बनती है। मैंने सारे दोस्तों का दस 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 परसेंट खरीद लिया, मेरा टोटल साढ़े चार लाख डॉलर लगा। अब इन ये सारे दोस्त मसरूफ हैं। जो इंडियन रेस्टोरेंट चला रहा है वो तंदूर पे खुद ही बैठा होता है, जब वो सर्व करने वाला या किचन वाला नहीं आता तो वो तंदूर पे खुद ही बैठ जाता है, खाना भी खुद ही पकाता है, सर्व भी खुद ही करता है। मैं ना सर्व करता हूँ, ना मैं खाना पकाता हूँ, ना मुझे कोई कंसर्न है कि कोई एम्प्लॉय आज आया या नहीं आया। मैं मलेशिया में रहता हूँ। अब ये सारे अपने बिजनेसेस के दस दस परसेंट के प्रॉफिट मुझे मलेशिया में डिपॉजिट कर देते हैं मेरे बैंक अकाउंट में।
तो ये बाय Business को बाय कैसे करें, लाइक ऑफलाइन या किसी ऑनलाइन? लाइक बाय Business
वो एक अलग चैप्टर है कि मैं ऑनलाइन करूँ या ऑफलाइन करूँ। ये मैं ऑनलाइन में भी कर सकता हूँ। AMAZON का आपका स्टोर चल रहा है, मैंने आपके स्टोर के
आप क्या प्रेफर ज़्यादा क्या बेहतर है, ऑनलाइन Business को बाय करना या ऑफलाइन Business को बाय?
मैं सिर्फ ऑनलाइन में जाऊंगा, मैं ऑफलाइन में।
आप ऑनलाइन में जाएंगे।
तो सर अभी अगर किसी के पास इन्वेस्टिंग है, पावर है, तो आपके साथ वो Business कर सकता है अगर किसी के पास इन्वेस्टमेंट है।
उसे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, उसे इक्विटीज खरीदनी चाहिए।
Are you open to be a partner if someone has investing?
मैं ख़रीदता हूँ और मैं आज भी AMAZON के स्टोर्स ख़रीदता हूँ, मैं इक्विटीज़ ख़रीदता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ AMAZON की स्पेस में ये काम करता हूँ। लेकिन जो मैंने आपको एग्जांपल दी है वो मैंने दस डिफरेंट Business ऑनलाइन ऑफलाइन सब मिक्स करके दी है ताकि क्लैरिटी आ जाए।
एक मिल के बाय करें, कोई इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी में बताएं आप और मैं मिल के बाय करते हैं एक Amazon store, why not, it would be an honour to be partner with you. By the way मैं आप सब लोगों को बता दूं कि सनी भाई का एक, एक हाथ है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा कि वैसे मैं कंटेंट कंज्यूमर शुरू में बोला, मैं इंटरनेट में इतना कंटेंट कंज्यूम करता नहीं बिकॉज मैं क्रिएटर हूँ, कंज्यूमर नहीं हूँ। मैंने भी कॉन्सेप्ट समझा है सी सी का, क्रिएटर कंज्यूमर का, पर मुझे लगता है सनी भाई का कंज्यूमर मुझे होना चाहिए था, ठीक है। पर इनसे मैं एक मिला था, ये आप यहाँ वहाँ फोटो पिक्चर देख सकते हो, वीडियो देख सकते हो। हमें सनी भाई एक जनरल मीटिंग में मिले थे दो साल पहले।
सो थैंक यू Sunny भाई, आप आए। अच्छा आखिरी before we ending a podcast और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, एक बच्चा है कि अब 2024 है और आधा भी गुजर चुका है, अब एआई का ज़माना आ रहा है, ठीक है, अब एआई टेक्नोलॉजी आ रही है, अब टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो गया, अब चीज़ें तो वैसी नहीं थी जैसे पास्ट में थी। तो एक बंदा एआई की तरफ सॉफ्टवेयर डेवलप करे, AMAZON स्टार्ट करे या फ्रीलांसर बन के ग्राफिक डिज़ाइनिंग करे, बिकॉज मुझे लगा ग्राफिक डिज़ाइनिंग का अब कानवा, एआई इमेजेस, अब अब एआई खुद ही कंटेंट क्रिएट कर रहा है, टेक्स्ट फॉर्म, वीडियो फॉर्म, और आहिस्ते आहिस्ते और बेहतर होती जाएगी। तो जो बच्चे हैं उनको आप क्या बोलोगे कि अब वो क्या करें, फ्रीलांस करें या क्या? उनके पास पैसा है ही नहीं फ्रीलांस का।
पहली बात तो ये कि तीन डिफरेंट जानवरों को हम साथ में ला रहे हैं इस वक्त। ये तीन डिफरेंट जानवर हैं। एआई का आपके AMAZON से कोई लेना देना नहीं है। AMAZON एक डिफरेंट Business है, एआई डिफरेंट काम है। एआई जो है वो एआई मशीन लर्निंग जो जो कॉन्सेप्ट्स हैं, ये डिग्री प्रोग्राम आपको करना चाहिए, चार पाँच साल की डिग्री करनी चाहिए। आप डाटा साइंटिस्ट बने, आपको अच्छी जॉब मिल जाएगी, अच्छा करियर हो जाएगा, आपको रिमोट जॉब मिल जाएगी। पाकिस्तान से बैठ के आप रिमोट जॉब करें, चार पाँच हज़ार डॉलर की जॉब करें, सुकून की ज़िंदगी गुजारें, पासपोर्ट पकड़ें, पोर्टुगल चले जाएं, वहाँ पाँच साल बाद पासपोर्ट ले लें, चलो जी आपका पाथ तो सेट हो गया। AMAZON हो गया, टिकटॉक हो गया, ये हैं short term skills basically. PPC कर लिया आपने, डिजिटल मार्केटिंग सीख ली आपने, क्विक इनकम जनरेट कर लिया, अपना घर का किचन चला लिया आपने। तो ये दो डिफरेंट जानवर हैं। अगर कोई इन दोनों को एक साथ करना चाहता है तो बिल्कुल पॉसिबल है। शॉर्ट टर्म में आप पीपीसी से, डिजिटल मार्केटिंग से, टिकटॉक से, AMAZON से पैसे कमा लें। लॉन्ग टर्म में आप डाटा साइंटिस्ट बन जाएं और वहाँ से कोई अच्छा करियर जॉब ले लें। दो डिफरेंट चीज़ें हैं जिनको हम इस वक्त यहाँ मिक्स कर रहे हैं। और फ्रीलांसिंग इज़ ऑल अबाउट कि भाई जो भी स्किल है आप बेचें। अब वो AMAZON का स्किल है, डिजिटल मार्केटिंग है, एज अ फ्रीलांसर आप बेच रहे हैं उसको।
वेल, ज़बरदस्त बात की। मैं भी ये बिलीव करता हूँ कि एक इंसान को अपना टाइम जो वो बिल्कुल प्रॉपर यूटिलाइज करे, अगर पढ़ाई कर रहा है तो साथ में साइड हसल भी करे, लेट सपोज कंटेंट क्रिएट करे या देखे अपना, it's all about interest as well, ठीक है। मैं बोलूँ आप ये करो, आपको इंटरेस्ट है ही नहीं तो कैसे कमाओगे उसमें, ठीक है। मैं अभी एक साथ कंटेंट में इंटरेस्ट है तो मैं देखा कितना अच्छे तरीके से बोल पा रहा हूँ। तो अब देखिए इंटरेस्ट क्या है इसमें, अगर कंटेंट क्रिएट करो तो कंटेंट क्रिएटर्स भी मिलीनियर है, ठीक है, AMAZON वाले भी मल्टी मिलीनियर्स हैं, ठीक है। इट्स ऑल अबाउट इंटरेस्ट। अगर तुम्हारा एआई की टेक्नोलॉजी की तरफ इंटरेस्ट है तो उसमें जाओ, बिकॉज हर जगह मुझे लग रहा है कोई भी काम अगर आप शिद्दत से करोगे तो आप एक बबल की तरह खुद ही आप अपना रास्ता निकाल के ऊपर आ जाते हो, ठीक है। आइदर यू हैव सपोर्ट और either you don't have support. And thank you so much Sunny भाई, bye, and I really appreciate it.